हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sujeet, boutique Gyan YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि बुटीक लाइन में या टेलरिंग लाइन में Measuring Tape के बगैर कुछ काम ही नहीं हो सकता। तो हमारे इस चैनल पर जो बिगिनर है उनके लिए आज का ये स्पेशल वीडियो है। तो इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे Measuring Tape के बारे में डिटेल में जानकारी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, ये है Measuring Tape. दरअसल ये दो साइड से प्रिंट किया जाता है और ये प्लास्टिक का बना हुआ होता है। तो आप देख रहे होंगे ये साइड में जो वाइट वाला पोर्शन है, यहाँ से इंचेस की मार्किंग है और दूसरी तरफ से ऊपर में इंचेस और नीचे में सेंटीमीटर्स की मार्किंग है। तो इंचेस के लिए आप इस टेप को दोनों तरफ से भी पकड़ सकते हैं ताकि आपको इंचेस की मार्किंग जल्दी आप ले सके। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इंचेस के बारे में। दरअसल यहाँ पर ये लगा हुआ है, इसलिए हम एक इंच के आगे स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर सबसे बड़ी जो लाइन है वो है एक इंच, फिर एक छोटी लाइन है, फिर आगे उससे एक थोड़ी सी बड़ी लाइन है, ये हो गया सवा इंच। फिर इसके बाद एक छोटी लाइन है, फिर एक बड़ी लाइन है, तो ये हो गया डेढ़ इंच। फिर एक छोटी लाइन है, फिर एक बड़ी लाइन है, तो ये हो गया पौने दो इंच। फिर एक छोटी लाइन है, फिर एक सबसे बड़ी लाइन है, ये हो गया दो इंच। वैसे ही आगे दो के आगे एक छोटी लाइन है, एक बड़ी लाइन है, तो ये हो गया सवा दो इंच। फिर एक छोटी लाइन, फिर एक बड़ी लाइन, तो ये हो गया ढाई इंच। वैसे ही आगे पौने तीन इंच है, फिर ये तीन इंच है। तो अगर हम इसको सूत में बात करेंगे तो दो इंच के बीच में करीब आठ सूत होते हैं, जैसे कि एक इंच, एक इंच एक सूत, एक इंच दो सूत यानी कि सवा इंच, एक इंच तीन सूत, एक इंच चार सूत यानी कि डेढ़ इंच, एक इंच पाँच सूत, एक इंच छः सूत यानी कि पौने दो इंच, एक इंच सात सूत, एक इंच आठ सूत यानी कि दो इंच। तो ये हो गई सूत में बात। तो यहाँ पर जैसे कि एक इंच, दो इंच, तीन इंच है, चार इंच है, पाँच, ऐसे इस टेप में साठ इंच तक मार्किंग है।
Fifty four, fifty five, fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty nine, sixty. तो ये जो टेप है ये सिक्सटी इंचेस का है। तो दोस्तों अब बात करते हैं दूसरी तरफ की। ऊपर की तरफ जो आपको प्रिंट दिख रही है बड़े अक्षरों में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः ऐसे सिक्सटी तक है, वो हो गए इंचेस। और उसके नीचे जो आपको ये दिख रहा होगा ये प्रिंट, ये है सेंटीमीटर्स। तो यहाँ पर एक सेंटीमीटर है, दो सेंटीमीटर, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ऐसे 152 सेंटीमीटर्स तक इस टेप के ऊपर है। ये देखिए 149, 150, 151, 152, ऐसे ये 152 तक मेजरमेंट्स है। तो ये जो 150 है तो यहाँ तक हो गया डेढ़ मीटर। तो दोस्तों अगर आपके पास कोई कस्टमर आता है प्लाजो सिलवाने के लिए, तो अगर आपको वो फैब्रिक को काउंट करना है तो अब सेंटीमीटर का काम आता है। जैसे कि यहाँ पर हो गया 25 सेंटीमीटर, तो यानी कि 25 सेंटीमीटर हो गया पाव मीटर। फिर आगे है 50 सेंटीमीटर, वो हो गया आधा मीटर। फिर आगे है 75 सेंटीमीटर, वो पौना मीटर हो गया। फिर आगे है 100 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर यानी कि एक मीटर। उसके आगे one fifty sorry one twenty five centimetre यानी कि हो गया सवा मीटर। फिर आगे जो है 150 सेंटीमीटर यानी कि डेढ़ मीटर। तो दोस्तों अगर आपके पास सवा दो मीटर कपड़ा आया है और आपको उसे मेजर करना है तो आप दो तरीके से उसे मेजर कर सकते हैं। एक तो पहला तरीका है 100 सेंटीमीटर यानी कि एक मीटर को दो बार नापना है, 100 सेंटीमीटर पहले, उसके बाद दूसरे 100 सेंटीमीटर और फिर 25 सेंटीमीटर, तो हो गया सवा दो मीटर। और दूसरा तरीका ये है कि आपको, आप इस टेप को शुरू से आखिरी तक नापिए, तो वो हो गया 150 सेंटीमीटर का डेढ़ मीटर। फिर आप उसे 75 सेंटीमीटर तक नापेंगे, यहाँ पर है पचहत्तर सेंटीमीटर, तो वो हो गया पौना मीटर, डेढ़ और पौना सवा दो मीटर। तो इस तरफ से आप कपड़े को नाप सकते हैं। तो दोस्तों, ये हो गई Measuring Tape के बारे में जानकारी। अब इस Measuring Tape को कैसे हैंडल करना है मैं आपको बताता हूँ। आप दरअसल ये आते समय ऐसे फोल्ड कर कर आता है, तो हो सके तो आप इसे इस तरह से मत रखिएगा, क्योंकि ये फोल्डिंग की वजह से इन कॉर्नर्स पर ये जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसे आप इसे पूरी तरह से खोलिएगा और यहाँ पर आप इसे हैंग करके रखिएगा ताकि ये जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों, अब मान लीजिए हम ब्लाउज़ का कटिंग करने वाले हैं, तो पेपर के ऊपर जब हम ब्लाउज़ का ड्राफ्टिंग करेंगे, ये हो गया ब्लाउज़ का डायग्राम। तो ये है चेस्ट राउंड, ये है वेस्ट राउंड। तो चेस्ट राउंड है थर्टी सिक्स और वेस्ट राउंड है थर्टी। तो अभी थर्टी सिक्स का हमें वन फोर्थ निकालना है, तो उसे हम टेप के ऊपर भी निकाल सकते हैं। तो जहाँ पर ये थर्टी सिक्स इंचेस है वहाँ पर आप ये स्टार्टिंग वाला पॉइंट लीजिए, फिर इसको आधे में पूरा डिवाइड किया हमने, तो यहाँ पर जो पॉइंट आएगा ये हो गया आधा, थर्टी सिक्स का आधा। फिर ये आधे को हम यहाँ पर थर्टी सिक्स पर रखेंगे, फिर इसको टेप को अच्छे से हम बीच में यहाँ पर फोल्ड करेंगे, तो हमारा आ गया ये नौ इंच। तो नौ इंच प्लस आगे इसका जो कुछ भी मार्किंग है। फिर इसका वेस्ट राउंड है थर्टी इंचेस, तो हम स्टार्टिंग वाला पॉइंट थर्टी इंचेस के ऊपर रखेंगे, आखिरी में इसको अच्छी तरह से फोल्ड करेंगे, तो ये फोल्ड किया हुआ पार्ट फिर हम थर्टी इंचेस पर रखेंगे और यहाँ पर अच्छे से फोल्ड करेंगे। तो ये थर्टी इंचेस को हमने फोर में डिवाइड किया है, तो यहाँ पर ये आ गया हमारा साढ़े सात इंच। तो यहाँ पर साढ़े सात इंच प्लस आगे इसका जो कुछ भी मार्किंग है वो। तो दोस्तों, ये तरीका है वन फोर्थ निकालने का।
मगर मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा, आप टेप के ऊपर बार बार वन फोर्थ मत निकालिएगा या हाफ मेजरमेंट मत निकालिएगा। दरअसल दिन में हम इसे बहुत बार ऐसे हाफ या वन फोर्थ करेंगे तो हमारा ये Measuring Tape जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप कैलकुलेटर का यूज़ कीजिए। जैसे कि चेस्ट राउंड 36 है, 36 को आप 4 से डिवाइड कीजिएगा तो आपका आंसर आएगा 9 इंच। फिर आपको 30 इंचेस को 4 से डिवाइड करना है तो उसका आंसर आपको आ जाएगा 7.5 इंचेस। तो दोस्तों, अगर आप कैलकुलेटर का यूज़ करेंगे तो आपका ये परफेक्ट वन फोर्थ या वन हाफ निकल जाएगा और आपका टेप भी ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों, ये थी Measuring Tape के बारे में डिटेल में जानकारी। तो दोस्तों, कैसे लगा आपको हमारा ये वीडियो, हमें कमेंट कीजिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन के ऊपर क्लिक करना ना भूलिएगा। Thank you.